दोस्तों, अगर आपके मोबाइल में भी अलीबाबा एप्लीकेशन की ओर से otp नहीं आ रहा है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हो? दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। तो इसके लिए गाइस आपको करना क्या होगा, अगर आप अलीबाबा एप्लीकेशन पर अपना अकाउंट बना रहे हो और अगर आपका otp नहीं आ रहा है या फिर आप कोई भी काम कर रहे हो, जैसे अपना जो है पासवर्ड चेंज कर रहे हो या फिर कोई भी ऑर्डर कर रहे हो और अगर आपका otp आपको मोबाइल पर नहीं मिल रहा है तो आपको इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करना है। तो सबसे पहले गाइस आपको करना कि अगर आपके मोबाइल में otp की जैसी कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आपको अपने मोबाइल में सबसे पहले तो एयरप्लेन मोड को ऑन करने के बाद आपको इसे ऑफ़ करना है, जिससे कि दोस्तों आपके मोबाइल में नेटवर्क प्रॉपरली वर्क करेगा और नेटवर्क की प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। इसके बाद शायद से जो है otp आपके मोबाइल में आ जाएगा। और आपने जो भी नंबर डाला आपको चेक कर लेना उस नंबर पर रिचार्ज है या फिर नहीं। आप जिस भी नंबर से अकाउंट बना रहे हो उस नंबर पर आपको जो है चेक कर लेना है। अगर आपका रिचार्ज नहीं है तो आपको रिचार्ज करवा लेना है, क्योंकि बिना रिचार्ज जो है अभी otp नहीं आता है। और लेकिन अगर आपके सिम पर रिचार्ज है फिर भी यहाँ पर जो है otp नहीं मिल रहा है तो यहाँ पर आपको एक और काम कर लेना, आपको प्ले स्टोर में आने के बाद आपको अलीबाबा एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना है। इसके बाद मोबाइल की सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर आपको जो एक ऐप्स का ऑप्शन मिल जाएगा। ऐप्स पर क्लिक करने के बाद मैनेज ऐप्स पर टच करना है और इसके बाद आपको अपने मोबाइल की सभी ऐप मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप अलीबाबा एप्लीकेशन आप सर्च कर सकते हो। जैसे यहाँ पर आप अलीबाबा सर्च करोगे तो आपके सामने अलीबाबा की एप्लीकेशन आ जाएगी। यहाँ पर आपको जो है अलीबाबा डॉट कॉम वाली इस ऐप पर क्लिक करना है। फोर्स स्टॉप पर क्लिक करने के बाद ओके पर क्लिक करना है। क्लियर डेटा पर क्लिक करने के बाद क्लियर ऑल डेटा पर आपको क्लिक कर लेना है और इतना करने के बाद यहाँ से आपको बाहर आना है। अब गाइज़ आप अपने मोबाइल में अलीबाबा एप्लीकेशन को ओपन कर सकते हो। अलीबाबा एप्लीकेशन पर आप जो है अकाउंट क्रिएट कर रहे हो या फिर जो कुछ भी कर रहे हो आपका otp आपके मोबाइल में आ जाएगा। तो गाइज़ कुछ इस तरीके से आप अलीबाबा एप्लीकेशन की otp problem को आप ठीक कर सकते हो। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा।